Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो BPSC बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 से रिलेटेड Admit Card हो गया आपका। सिक्स टू एट में सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन एसएसटी का सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट हो चुका है, चाहे आपका कॉमर्स है, एनआईओएस डीलेट से रिलेटेड भी अपडेट आ चुकी है Admit Card से रिलेटेड। साथ में जब से हमको ये पता चला है कि केवल 4700 पे 2nd Result आएगा, तो बीपीएससी के चेयरमैन सर का इस पे बयान आया है कि कितने पदों पर और क्यों, इसका इन्होंने रीज़न भी दिया हुआ है। एंड बीएड अगर आप कर रहे हो, डीएलएड, और अगर आपका ctet अपीयरिंग है तो आपको बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, क्योंकि आने वाले समय में आपके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। पूरा वीडियो देखिएगा। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सो that आपको अपडेट मिले, क्योंकि यहाँ से आपका कोई भी रिक्रूटमेंट आता है वो सारी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो कि बीपीएससी के चेयरमैन ने जो बयान दिया है वो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगी, और ये अभी इनकी ट्वीट आई है, क्योंकि जब से ये पता चला अभ्यर्थियों को कि केवल चालीस हज़ार के बाद से चार हज़ार बस आएगा, तो इस पर इन्होंने बताया है कि candidates must be wary of dream merchants, result और supplementary result can be for only as many vacancies as provided by the department and not on some imaginary figure based on misinterpretation of rules और and some wishful thinking और एंड सम मिस्चीवियस र्यूमर्स और ऑन ऑल ऑफ this. इसका सीधा सा मतलब ये है कि देखो, सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है कितने पे निकालना है ये हमारा काम नहीं, ये डिपार्टमेंट है। मान लो शिक्षा विभाग का है, शिक्षा विभाग ही ज-, आपने देखा होगा कि कितने पदों पे कब भर्ती करानी है, ये सारी डिटेल, डिटेल्स शिक्षा विभाग इनको देता है। तो अगर शिक्षा विभाग मान लो चार हज़ार पे देगा तो ये अपने मन से तो नहीं निकाल देंगे चालीस हज़ार पे। तो इसीलिए आपको इन सब चीज़ों से जो है इन्होंने बताया कि कुछ र्यूमर्स भी फैल रहे हैं, बट रियलिटी तो यही है ना कि पहले तो यही हुआ था, अब आप यहाँ पर बोल दो कि ठीक है चलो डिपार्टमेंट जितना भेजेगा आप उतना पर निकालोगे, तो आखिर में डिपार्टमेंट इतना कम क्यों भेज रहा है जब स्टार्टिंग में इवन हर एग्जाम की जो गवर्नमेंट नौकरी होती है, चाहे जो भी जहाँ पर वेटिंग लिस्ट निकलता है, सेम उतना ही होता है ना कि जितने लोग, मान लो अगर पाँच हज़ार की सीट है और अगर केवल ए-, अ, चार हज़ार बच्चे गए तो पूरी एक हज़ार सीट पे वेटिंग लिस्ट आती है, ये रियलिटी है। तो यहाँ पर इन्होंने सीधा से एक चीज़ बोला है कि अभ्यर्थियों को सपनों के सौदागरों से सावधान, अ, सावधान रहना चाहिए। परिणाम या जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है केवल उतनी ही रिक्तियों के लिए हो सकते हैं जितना विभाग द्वारा प्रदान किया गया है, ना कि नियमों की गलत व्याख्या या कुछ इच्छाधारी सोच या कुछ शरारती अफवाहों या इन सभी पर आधारित किसी काल्पनिक आंकड़े पर। ठीक है, मान लो शिक्षा विभाग ने इनको केवल चार हज़ार सात सौ भर्ती दी है, अ, मतलब वेटिंग लिस्ट के लिए, तो ये भी तो गलत है कि, अ, पूरी वेटिंग लिस्ट इसमें ना दो, बाकी की यही जो सीट बचेगी आप उसको टीआरई 3.0 में जोड़ देंगे। और चलो ठीक है, अभी तो चुनाव का समय चल रहा है तो भर्तियां आ रही हैं, बट चुनाव के बाद का क्या, क्या हर साल इतनी ही वैकेंसीज आएंगी? धीरे धीरे वैकेंसीज भी खत्म हो रही है। एंड अगर वेटिंग लिस्ट पूरे पे नहीं आता है तो ये तो स्टूडेंट के साथ ही सीधा सीधा अन्याय हो रहा है, क्योंकि ये चीज़ गलत है कि इसमें का पद आप जोड़ के अगली भर्ती में निकाल दें, तो उन बच्चों का क्या जो वेटिंग लिस्ट का वेट कर रहे हैं। आपने बहुत सारे जॉब्स में देखे होंगे, चाहे अभी केंद्रीय विद्यालय का भी वेटिंग लिस्ट आएगा या फिर बैंक में भी होता है, वहाँ पे पॉइंट पॉइंट से भी बच्चे जो रहते हैं ना उनको भी मौका मिलता है, क्योंकि पूरी जितनी सीट बचती है ना उतने पे वेटिंग लिस्ट आता है। तो आप भी अपने विचार जरूर दें, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जितनी सीट खाली है उन सभी पे वेटिंग लिस्ट आना चाहिए, सभी पे सप्लीमेंट्री रिजल्ट पे, सभी पे सप्लीमेंट्री रिजल्ट ना कि डिपार्टमेंट अगर केवल चार हज़ार भेज देगा तो ये तो और बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ तो अन्याय ही हो जाएगा। तो आप भी अपने विचार जरूर दें। और ये इन्होंने बता दिया है तो सीधा सीधा इसका मतलब निकल चुका है, जैसा कि इन्होंने बोला है कि केवल सप्लीमेंट्री रिजल्ट केवल उतने ही रिक्तियों के लिए प्रदान होगा जितना विभाग द्वारा प्रदान किया गया है। तो आप समझ सकते हो कि आप आने वाले समय में केवल चार हज़ार सात सौ ही वेटिंग लिस्ट आने वाला है, इतना क्लियर हो चुका है। अब चालीस हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार नहीं आएगा। इन्होंने अपने ट्वीट से सारी जानकारी क्लियर कर दी कि विभाग जितना देगा हम उतना ही देंगे। बाकी के आपने देखा होगा कि कल रात में इन्होंने ट्वीट करके जानकारी दी है, ये तो चलो सिक्सटी नाइन्थ वाले का भी था, बट जो लोग ctet अभी कर रहे हैं या फिर जिसका ctet पास हो चुका रहेगा, क्योंकि आपको पता है जनवरी में ctet का पेपर हो जाएगा, बीएड डीएलएड कुछ अपीयरिंग होंगे, उन सभी के पास बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि इन्होंने बता दिया है कि TRE is also likely to be held in the last week of August every year. मतलब अगस्त का जो आपका हर साल पेपर होगा अगस्त में, वो भी जो लास्ट वीक रहेगा उसमें हम लोग शिक्षक भर्ती कराएंगे। तो वैसे भी क्लियर तो हो ही चुका है, के के पाठक ने तो पहले ही बोल दिया कि हम लोग पचास हज़ार पे वैकेंसीज निकालने वाले हैं, बट ये पचास हज़ार कोई नई वैकेंसी तो है नहीं, ये तो वेटिंग लिस्ट ही ये लोग निकाल देंगे, फिर उसमें जो बचेगा फिर वो वेटिंग लिस्ट का ही अगले बार जोड़ देंगे। तो ये कोई भर्ती थोड़ी नहीं हुई, ये तो हर सब में से जो थोड़ा थोड़ा बच रहा है उसको आगे के लिए बचा रहे हैं। ठीक है, तो फिर से आप लोग तैयार हो जाओ, जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगस्त में पेपर होगा, पचास हज़ार के आसपास वैकेंसीज होंगी। प्राथमिक में भी वैकेंसीज बहुत कम आपको देखने को मिलेगी, चाहे वो छः से आठ हो, चाहे नौ से दस हो, चाहे ग्यारह से बारह हो। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देखिए, ये सबसे जब से आया तब से ज़्यादा बवाल होने लगा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार लोक सेवा आयोग विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटा दो हज़ार तेईस, T R E two point O, and इन्होंने बताया है कि अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा T R E two point O के लिए आज से आपका ई Admit Card डाउनलोड होने की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। किस तरीके से होगा वो आपको जानना है। सबसे पहले आपको अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड करने से पहले आपको जो न्यू पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ है वो 25 केबी में डायमेंशन इन्होंने दिया है, अपने डैशबोर्ड से लॉगिन के उपरांत अपलोड करेंगे। ठीक है, डैशबोर्ड से लॉगिन करने के बाद आपको वही पहले के जैसा है जैसे आपको फोटो अपलोड करना था, उसके बाद ही आपका प्रवेश पत्र डाउनलोड होगा। मतलब पहले आपको अपलोड करना है, then download की गई Admit Card में अभ्यर्थियों को आवंटित परीक्षा केंद्र कोड के रूप में दर्ज होगा, जिसमें केंद्र कोड एवं जिला का नाम अंकित रहेगा। अब यहाँ से इन्होंने एक चीज़ कर दी है, छः से आठ और नौ से दस संबंधित वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने सामाजिक विज्ञान या विषय का चयन किया है, वे इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति, राजनीति शास्त्र में से किसी दो विषय, जिसमें एक विषय आपका इतिहास या भूगोल इन्होंने अनिवार्य कर दिया है। इसके बाद से बहुत सारे लोगों के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन एकदम से बिगड़ चुके हैं। बट जो इनकी ऑफिशियल नोटिस आई थी ना, उसमें कुछ ऐसा नहीं लिखा था। आपने देखा होगा जब आपने फॉर्म भरा था तब तो ऐसी कोई शर्त नहीं थी। अब ये चीज़ इन्होंने कर दिया कि आपका इतिहास या भूगोल विषय अनिवार्य है, सबका तो होगा नहीं।
तो इस वजह से भी ज़्यादा परेशानी आ चुकी है। देखते हैं इस पर कब ट्वीट करके ये करते हैं। आपको का चयन करके ही एडमिट कार्ड डाउनलोड से संबंधित आवश्यक प्रक्रिया करेंगे। तो इसका आपको सिलेक्शन करना होगा पहले ही, तभी तो बाद में जो आप कुछ लोग भी कुछ गलत कर देंगे एग्जामिनेशन में, फिर भी आपका यहीं से जो है ना ओएमआर सीट वो वेरीफाई किया जाएगा। तो ये एक सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नया इन्होंने इस बार निकाल दिया है। बाकी डीएलएड से रिलेटेड देखो, डीएलएड से भी एक नया ट्विस्ट आया है कि सर्वोच्च न्यायालय दिल्ली द्वारा पारित न्यायादेश के आलोक में डीएलएड की डिग्री मान्य है। बट यहाँ पर देखो, अप्रशिक्षित प्रारंभिक शिक्षा जो दिनांक 10/8/2017 के पूर्व से कार्यरत हैं, तो नए वाले तो ऑब्वियस सी बात है बाहर हो गए हैं। तो केवल जो लोग इससे पहले कार्यरत हैं उन उनकी ही 18 माह की डिग्री मान्य होगी। तो एनआईओएस वाले भी समझ जाए कि ये जो नया है ना आपका, जो TRE 2.0 हो चाहे 3.0 हो, इसमें ये पहले वाले ही जो है वैलिड हैं, इसके बाद वाले नहीं। एक से पाँच से संबंधित अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि कंडिका सात में वर्णित सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेश पर सहमति व्यक्त करते हुए आपको अपना एडमिट कार्ड, वही मतलब कि एक तरीके से अंडरटेकिंग का ही प्रोसेस है कि आपको वहाँ पे सेलेक्ट करना है, अग्री करना है। वैसे अभ्यर्थी जो शिक्षा विभाग पिछड़ा अति पिछड़ा कल्याण विभाग के अंतर्गत शिक्षक पद के लिए छः से आठ संगीत कला विषय को छोड़कर आवेदन किए हैं तथा दोनों विभाग के लिए अलग अलग विषयों का चयन किया गया है, उन्हें केवल शिक्षा विभाग के लिए चयनित विषय के परीक्षा में सम्मिलित होना है। ठीक है, उसके बाद से सभी अभ्यर्थी प्रवेश पत्र की एक अतिरिक्त प्रति अपने साथ परीक्षा केंद्र ले जाना सुनिश्चित करेंगे और एवं परीक्षा अवधि में वीक्षक के रूप वीक्षक के समय हस्ताक्षर कर उन्हें सुपुत्र कराना सुनिश्चित करेंगे। परीक्षा केंद्र कोड के संबंध में विस्तृत जानकारी आपको पाँच को पता चल जाएगा। अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र निश्चित रूप से डाउनलोड कर लेंगे, मतलब कि कहाँ पे आपका सेंटर गया है वो चीज़ आपको पाँच को पता चलेगी। आपको परीक्षा प्रारंभ होने से एक घंटा पहले तक परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने की अनुमति दी जाएगी। एक घंटा पूर्व प्रवेश बंद कर दिया जाएगा। परीक्षा अवधि की समाप्ति के पश्चात आपको यूज्ड ओएमआर आंसर सीट को सील बंद कराने के पश्चात ही आप क्लास छोड़ेंगे। तो ये डिटेल आई है, तो आज से आप अपना डाउनलोड कर सकते हो। बाकी N I S N I O S से रिलेटेड भी मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं। और ये तो आपका पता ही चल चुका है कि बीपीएससी जो है अब हर साल तीस सितंबर को लेगी, ये तो इनकी परीक्षा है। बट जो टीआरई वाला है ये इन्होंने बताया है, यहाँ पर देखिए टीआरई शिक्षक भर्ती भी अब हर साल अगस्त के आखिरी सप्ताह में आयोजित होने की संभावना है। तो जितने लोग भी आने वाले समय में देना चाहते हैं तैयार हो जाइए, क्योंकि अब आपको हर साल अगस्त में शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगा। यहाँ पर इसका विवाद चल रहा है कि चालीस हज़ार जो हैं इससे ज़्यादा ही पद खाली हैं, तो चालीस हज़ार ही 2nd Result आना चाहिए। अभ्यर्थियों को तीसरे चरण की प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी। आपको पता है कि जो ये भाजपा सांसद सुशील कुमार मोदी हैं, इन्होंने कहा कि शिक्षकों के खाली रह गए पदों पर नियुक्ति के लिए बीपीएससी को 4700 की जगह 40,000 से अधिक पदों के लिए सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी, जारी करने चाहिए। इसे अभ्यर्थियों को नियुक्ति के तीसरे चरण की प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी। एंड मैंने भी आपको बोला कि वेटिंग लिस्ट पूरे सीट पे आना चाहिए। ये कौन सी बात होगी कि आप बस 4000 निकाल दो, बाकी के 40,000 अब आगे के लिए बचा लो, ठीक है।
आप खुद सोचो कि बहुत सारे टीचर्स ज्वाइन ही नहीं किए हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो बत्तीस हज़ार जो चयनित शिक्षक थे ना, ये योगदान नहीं किए हैं। अट्ठाईस हज़ार तो नियोजित शिक्षक ही हैं जो कि बीपीएससी परीक्षा पास किए हैं, और उनके भी पद खाली हो जाएंगे, इतने जो बने हुए हैं, बहुत ज़्यादा सीट खाली रहेगी। इनको ज़्यादा से ज़्यादा वेटिंग लिस्ट निकालना चाहिए, बट ये नहीं निकाल रहे हैं, ठीक है। और ये तो आपको पता ही चल चुका है कि Admit Card अब आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, देखते हैं। देखो एक तो ये भी है कि जो बीपीएससी के जो चेयरमैन हैं ये अपने मन से नहीं निकाल सकते हैं। ये जो शिक्षा विभाग है ना, ये इनको ज़्यादा पद नहीं भेज रहा है, रिक्तियाँ नहीं भेज रहा है, क्योंकि ये बचा के रखना चाहते हैं। ये इनका गेम है, आप समझ चुके होंगे। बस कहने के लिए हो जाएगा TRE 3.0, but ये कोई नई वैकेंसीज नहीं है, ये आपका ही हक जो है वहाँ पर दिया जाएगा कॉम्पिटिशन के तौर पर सभी को, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, फिर भी कोई भी डाउट होगा प्लीज़ बता दीजिएगा। एंड मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.